हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे आपको कुछ चैप्टर्स देखने के बाद किसी भी तरीके का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट्स एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, जो हमारे विज्ञान का ही एक हिस्सा है, और हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे Chapter नंबर 10 गुरुत्वाकर्षण की। तो जैसा कि इसमें हम अब से पहले देख चुके हैं कि यह गुरुत्वाकर्षण होता क्या है, किन्हीं दो पिंडों के बीच में लगने वाला बल किन किन फैक्टर्स पर निर्भर करता है, और अगर किसी पिंड पे बल लगाया जा रहा है तो उसमें त्वरण भी तो उत्पन्न होगा। अगर त्वरण होगा मतलब वहां गति हो रही है, जिसके कारण वहां त्वरण हो रहा है। अब त्वरण के कारण हमने देखा कि भाई उसमें भार उत्पन्न हो रहा है। फिर हमने समझा कि इसमें द्रव्यमान भी होता है। इसी तरीके से हम अब पहुंच चुके हैं इसी संदर्भ में आगे कि अब हम देखना चाहते हैं कि अगर किसी तरल में, मतलब किसी लिक्विड में या किसी गैस में अगर किसी सब्सटेंस को, किसी ठोस को डुबाया जाता है तो उसके ऊपर क्या असर होता है उस लिक्विड का या फिर उस गैस का। क्या हमें वो डूबी हुई चीज हल्की महसूस होती है या फिर वो डूबने के बाद और भारी हो गई। तो इसी चीज को हम देखेंगे इस सेशन में, जिसको हम कहते हैं उत्प्लावन बल। वो एक बल अनुभव करता है, वो डुबोई गई चीज एक बल अनुभव करता है, उसी बल की हम बात करेंगे जिसको हम उत्प्लावन बल कहेंगे। और उत्प्लावन बल कितना हो, अब एक बल का मान तो आ गया, लेकिन वो कितना हो, तो उसकी कैलकुलेशन, उसके बारे में जो गणना किया वो किया था आर्किमिडीज ने, इसलिए उनके ही नाम पर इसको रखा आर्किमिडीज़ का सिद्धांत। मतलब अभी यहां पे एक छोटी सी बात क्लियर करते चले कि जब किसी चीज को डुबाया जाता है किसी तरल में, एक ठोस को तरल में डुबाया, जैसे आपने देखा होगा ना, बॉल खेलते खेलते कई बार को ऐसा पानी में चली जाती है, तो हम देखते हैं कुछ बॉल्स जो होती है वो तैरती हैं, कुछ ऐसी चीज जैसे हमने पत्थर अगर मार दी उस पानी के अंदर तो वो पत्थर अभी पानी में डूब जाता है। अगर मैंने वो जो पानी है उसके ऊपर हम बनाते हैं वो कागज की नाव, वो भी तैरती है। तो इसके कारण क्या है, ठीक है, तो ये चीज आर्किमिडीज ने आकर के बताया कि भाई कितना भारी कोई चीज होगा तो उसके ऊपर कितना बल लगेगा। इसके बाद एक टर्म यह आता है कि आपेक्षिक घनत्व क्या होता है। आपेक्षिक घनत्व से सीधा सिंपल सा लॉजिक इतना सा है कि अगर किसी तरल में किसी वस्तु को डुबा रहे हैं ना, तो उस पर लगने वाला बल उसके आपेक्षिक घनत्व के कारण होता है। अगर किसी का आपेक्षिक घनत्व ज्यादा है तो उस पर ज्यादा बल लगता है। अब घनत्व से तो क्लियर होगा ना एटलीस्ट कि किसी वस्तु के अंदर जो पदार्थ की उपस्थिति है, उसकी पदार्थ की मात्रा है, अगर वो कम वॉल्यूम में, कम आयतन में ज्यादा है तो ज्यादा घनत्व है, ज्यादा डेंस है भाई।
घना जिसको कहते हैं, सघन जिसको कहते हैं, है ना। और अगर सेम आयतन, मान लीजिए इतना ही बड़ा कंटेनर है, इतने में अभी उसके जो पदार्थ के कण है वो दूर दूर है, तो उसका घनत्व तो कम है। जैसे अपन बात करते हैं ना कि ये जो वायु है, हवा जो बह रही है, ये इसके कण इतने दूर दूर है कि हम इसमें से इजीली आ जा सकते हैं, हमें बहुत ज्यादा तकलीफ नहीं होती। लेकिन इसके कण जब हमसे टकराते हैं तो हमें महसूस होता है कि भैया हवा बह रही है, या फिर यहां पे वायु की उपस्थिति है। जैसे हम दौड़ लगा रहे हैं तो हमसे वायु के कण टकराते हैं ना भाई, लेकिन उसके कण इतने ज्यादा दूर दूर है कि हमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं पड़ता। उसी जगह पे मैं आपसे कहूं कि भैया आप पानी में दौड़ लगाओ तो फिर आपको बड़ी कठिनाई महसूस होती है। क्यों? क्योंकि द्रव के जो कण होते हैं वो पास पास होते हैं, वो सघन होते हैं, वो घने होते हैं, मतलब उनका घनत्व तो ज्यादा होता है। तो इन्हीं सभी चीजों की स्टडी करने वाले हम इस सेशन में। तो चलिए हम जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं हमारा सबसे पहला उत्प्लावन बल को। तो भाई उत्प्लावन बल क्या होता है देखेंगे हम। ये एक तरीके का फोर्स है जो हमेशा ही ऊपर की दिशा में लगता है। अब कोई वस्तु है, जब मैं उसको किसी लिक्विड के अंदर रखता हूं, कोई ठोस वस्तु मान लिया जाए, उसको मैंने किसी लिक्विड के अंदर रखा, उदाहरणार्थ हम लिक्विड ले रहे हैं, यहां गैस भी हो सकता है। अल्टीमेटली मैं कहूं कि एक तरल के अंदर रखता हूं, तो सबसे पहले मैं इस तरल को आपके लिए डिफाइन कर देता हूं, फिर उसके बाद हम आते हैं इस मुद्दे पे। तरल क्या होता है भाई? तो तरल का मतलब है, तरल अगर किसी ने कहा, इसका मतलब दोनों से है, इसका मतलब गैस से भी है और इसका मतलब हमारे द्रव से भी है, ठीक है, मतलब गैस भी और लिक्विड भी। तो तरल क्यों कह रहे हैं भाई? क्या ऐसे दोनों में ऐसे कौन से गुण है कि एक कैटेगरी में आ गई? तो दोनों में एक गुण है कि ये दोनों ही जिस बर्तन में रखूंगा उसकी आकृति ले लेते हैं। आपको पता है ना, किसी भी लिक्विड को, चाहे वो पानी हो या दूध हो, है ना, उसको अगर किसी कंटेनर में रखेंगे तो उसी कंटेनर का शेप ले लेता है भाई, ठीक है। अगर आप ठोस रखते हैं किसी कंटेनर में तो कंटेनर के शेप का हो जाता है क्या? तो आप कहेंगे नहीं भाई, ठोस तो अपने ही शेप का रहेगा। लेकिन जब हम बात करते हैं द्रव की या गैस की, तो जिस भी कंटेनर में रखेंगे उसकी आकृति ले लेगा। वो ऐसा कंटेनर ऐसा जिगजैग हो, वो ऐसा सिलेंड्रिकल हो, वो ऐसे बॉक्स में हो, वो त्रिभुजाकार हो, कैसा भी हो कंटेनर, वो उसका शेप ले लेगा भाई। और दूसरा एक गुण जो दोनों में कॉमन है वो ये है कि अगर इनको खुले में रख दिया जाए तो ये फ्लोट कर जाते हैं, ये बह जाते हैं, ठीक है। लेकिन इन दोनों में एक डिफरेंस भी है जिसके कारण ये द्रव है और ये गैस है। वो ये कि अगर मैं कहूं द्रव को तो इसको आप एक खुले बर्तन में भी रख सकते हैं, ये शेप ले रहा है भाई, हाँ ले रहा है, इसको छोड़ देंगे बहेगा, हाँ भैया बहेगा, लेकिन इसको खुले खुले बर्तन में रख सकता हूं। लेकिन जब गैस की बात करूंगा तो आप कहेंगे नहीं भैया इसको खुले बर्तन में नहीं रख सकते, इसको हमेशा एक बंद वेसल में ही रखना होगा।
ठीक है ना। तो एक इन दोनों के बीच में डिफरेंस आ जाता है, जिसके कारण इसको दो अलग-अलग बोलते हैं, नहीं तो ये तरल एक रूप जैसा ही होता भाई, एक जैसा ही बिहेवियर देता। लेकिन इस तरल में दो कैटेगरी बनी, उसके पीछे का कारण समझ गए कि तरल मतलब वो जो किसी भी शेप में रखे उसी की आकृति ले ले, अगर खुला छोड़ दे तो वह बह जाए। लेकिन इसमें दो कैटेगरी बनाई क्योंकि एक का खुला तल एग्जिस्ट कर सकता है, लेकिन गैस का कभी भी खुला तल एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है ना। अच्छा, इसका जो तल होता है ये सिर्फ ऊपरी तल ही एग्जिस्ट करेगा ना फ्री। अगर मैं आपसे कहूं कि भाई एक काम करो, आप तो इधर वाला साइड है ना इसको खोल दो, तो आप कहोगे इसमें तो कुछ रुकेगा ही नहीं भाई, ये कंटेनर ही नहीं हुआ तो बह जाएगा। हाँ, वास्तव में ये बह जाएगा। क्यों, कैसे, जरा हम अब चर्चा करते हैं। तो तरल से क्लियर हो गया होगा कि एक ऐसा सब्सटेंस, एक इस तरीके का पदार्थ जिसको हम किसी कंटेनर में रखे हुए हैं और उसके अंदर अगर मैंने एक ठोस, कोई सा भी ठोस, उसके अंदर ऐसा डुबाने की कोशिश की, तो ये देखिए ये क्या होगी, ये डूब गई। ये अगर सिक्का मैंने डाला ये डूब गया, ये एक फोम डाला तो ये फोम इसी पे तैरने लगा। अब इसका कारण क्या है भाई, क्यों एक चीज डूब जा रही है, एक चीज तैर रही है? तो मैंने जो अभी स्टार्ट किया था कि ये उत्प्लावन बल के कारण है। और ये उत्प्लावन बल क्या होता है भाई, ये एक अपथ्रस्ट फोर्स है, ये ऊपर की दिशा में लगने वाला बल है। किस पे लगेगा, कैसे लगेगा, कौन लगाएगा, इसकी चर्चा हम कर लेते हैं। अब तो एक बात समझिए भाई, जब मैं इसके अंदर लिक्विड भरी हुई है, पानी भरा हुआ है, मैंने इसके अंदर उठाया और एक सिक्का डाल दिया, तो एक बात बताएंगे, पानी का स्तर जब मैं इसके अंदर कुछ सिक्के डालूं, जैसा अभी एक डाला, दो, चार, दस, पंद्रह और डालूं, तो वो धीरे धीरे उसका लेवल अप होता जाएगा भाई, ठीक है ना। आपने अगर बचपन में एक स्टोरी पढ़ी होगी प्यासे कौवे की, कि भाई वो एक मटका था, उसके पेंदे में था पानी, उसने क्या किया, कंकड़ डालना शुरू किया और कंकड़ डालते डालते क्या हुआ, कंकड़ नीचे बैठ गया और पानी का लेवल ऊपर उठता गया। तो भाई अब ये उसको समझ लेते हैं कि उसने कौन सा दिमाग लगाया। अब हो सकता है उसने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, अपने को नहीं पता, लेकिन अपने को यह जरूर पता है कि इसके अंदर इसको डिप करेंगे तो इसका लेवल क्या होता जाएगा भाई, अप होता चला जाएगा। तो एक बात बताइए, ये पानी जिसके अंदर मैं कोई चीज डाल रहा हूं, ये क्या खुद इस चीज को एक्सेप्ट करेगी कि हाँ ठीक है भैया कोई दूसरा ठोस मेरे अंदर आ जाए मैं उसको समाहित कर लूं? तो इसका आंसर है नहीं। कोई भी एलिमेंट है ना, सिर्फ मैं इस लिक्विड की बात नहीं कर रहा, मैं कोई भी एलिमेंट अगर उसके अंदर किसी दूसरे एलिमेंट को आप मिक्स करना चाहते हैं तो वो एलिमेंट तैयार बिल्कुल नहीं होता कि उसके अंदर आकर के दूसरा एलिमेंट मिक्स हो। वो तो हम उसके अंदर एक्स्ट्रा एनर्जी देके, एक्स्ट्रा फोर्सेस लगा के ये काम करवा रहे होते हैं। मतलब ये हुआ कि ये जो लिक्विड है इसके अंदर अगर मैंने एक सिक्का डाला तो उस सिक्के को आने का ये विरोध करेगी, ये नहीं चाहेगी कि आप सिक्का भैया आओ और हमारे बिंदी तक चले जाओ ना, ये हमेशा उस सिक्के का क्या करने वाले भाई, विरोध। तो जब कभी भी आप ऐसा महसूस करिए कि मैंने ये एक कंटेनर लिया, इसके अंदर ये लिक्विड भर गई, ये लिक्विड हमने भर दी। अब लिक्विड भरने के बाद मैं इसके अंदर बोल रहा हूं कि हमने एक यहां पे एक ऐसा कॉइन यहां पे डाला। अब जब इस कॉइन को डालेंगे तो ये क्या करेगा, ये पानी को विस्थापित करेगा। भाई इसको नीचे जाना है, एग्जिस्ट करना है उसके अंदर, तो ये पानी को क्या करेगा, विस्थापित करेगा ना। जितने दूर मेरा सिक्का है उतने दूर का पानी मैं कुछ ऐसा बना लूं कि इतने दूर का पानी भाई ऐसे ऐसे हट गया, ठीक है ना। अब ये सिक्का नीचे बैठेगा, तो जब सिक्का ये नीचे बैठेगा तो इसकी अगली स्थिति क्या हो जाएगी भाई, तो अगली स्थिति कुछ इस प्रकार हो जाएगी कि ये मान लीजिए अब सिक्का यहां आ गया, तो अभी के समय पे यहां का पानी ऐसे विस्थापित हुआ है और यहां का जो पानी था उसने अपने आप को कवर कर लिया, भाई सिक्का डूब गया। इसके बाद आप ऊपर से देख के बता सकते हो क्या कि यहीं से वो सिक्का गया था नीचे? आप कहेंगे नहीं। क्यों भाई? क्योंकि पानी ने वापस से अपने आप को रिकवर कर लिया। तो आप ऐसा समझिए कि यहां पे जब सिक्का है और यहां के इस पानी को विस्थापित किया है, तो इस इस पानी को जो विस्थापित किया, सिर्फ उतने की मैं बात करूं तो ये चाहेगा ये पूरा पानी कि मैं क्या करूं भाई, मैं ओरिजिनल अपने स्थिति में आ जाऊं, भैया तुम जो सिक्का आए थे वो हट जाओ। तो ये क्या कर रहा है, चारों तरफ से फोर्स लगा रहा है और वो चाहेगा कि मैं इस जगह को वापस से रिकवर कर लूं, ठीक है। ये अपने सतह को रिकवर करने की हमेशा ही क्या करेगा, कोशिश करेगा। इसी संदर्भ में यह कहा जाता है कि भाई इसके ऊपर अब ये सिक्के को आने देना नहीं चाहती है, तो मतलब क्या करेगा ये लिक्विड, ये लिक्विड इसके ऊपर जो ऊपर की तरफ बल लगा रहा होगा, ये लिक्विड जो सिक्के के ऊपर ऊपर की दिशा में, ठीक है ना, परपेंडिकुलरली बिल्कुल ऊपर लंबवत ऊर्ध्वाधर जो बल लगा रहा होगा, इसी बल को हम कहते हैं भैया उत्प्लावन बल। अब ये आप सभी लोगों ने महसूस किया होगा, मैंने जानबूझ करके इसका उदाहरण बाद में रखा, पहले इसको समझाया, क्योंकि अब आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा कि जैसे ठंड के दिनों में जब नहाने के लिए कह दिया जाता है तो थोड़ी देर तक हमें काम करते, क्या काम करते भैया, बकेट में से पानी निकाला, फिर उसी बकेट में डाला, फिर निकाला और फिर डाला, और मेरे हिसाब से लगभग सभी ने ये काम की होगी। तो भाई आपने महसूस किया क्या कि जब आप इस बकेट में, है ना, जब इसके अंदर ये पूरा पानी ऐसा भरा हुआ था और जब आप इसके अंदर जो भी मग में पानी आपने भरा होगा, ठीक है ना, इस मग को अगर इसी पानी के सतह के अंदर ही, ये अंदर ही अंदर, बाल्टी के अंदर ही अंदर, इसको जब उठाएंगे तो यहां तक, इस लेयर तक आते आते ये बड़ी हल्की महसूस होती है। लेकिन जैसे ही सतह से बाहर आती है, मतलब ये अगर मान लीजिए ये यहां आ गई, ये यहां पे ले आए, मतलब पानी की सतह से बाहर ले आए, तो ये भारी लगने लगता है। तो कौन सी ऐसी चीज थी जो मुझे हल्का महसूस करा रही थी? तो भाई एक बात बताइए, जब मुझे कुछ चीज हल्का महसूस हो रहा, मतलब कोई और भी है मेरे साथ जो इस मग को ऊपर उठाना चाहता है, मैं भी उठा रहा हूं और ये भी उठा रहा है, तो ये कौन है जो मुझे मदद कर रहा था? यही तो है वो उत्प्लावन बल।
इसी बल के कारण जब तक वो मग बाल्टी के पानी के अंदर था हल्का लगा, और जैसे ही सतह से ऊपर मैंने किया भारी लगने लगा। क्यों भाई? क्योंकि इसके ऊपर ये जो मग था इसके ऊपर दो बल कार्यरत हैं। एक तो इसके ऊपर कार्यरत है नीचे की तरफ इसका वेट mg। हमें यह बात पता है भाई, वेट जो होता है वो ही बल होता है जिस बल से, गुरुत्वाकर्षण बल से जो पृथ्वी अपनी तरफ हमें आकर्षित कर रही होती है। तो भाई इस मग को भी तो पृथ्वी आकर्षित कर रही होगी ना, कितने से? mg से। अब ये बल नीचे की तरफ काम कर रहा था और एक बल था उत्प्लावन बल जो मुझे मदद कर रहा था भाई ऊपर की तरफ, और मैं इसको पकड़े हुए था, तो ये मैं अगर इस इस मग को यहां से पकड़े हुए हूं तो ये मुझे भी क्या कर रहा था भाई, मुझे मदद कर रहा था, क्योंकि मैं भी इसको ऊपर उठा रहा था और नीचे से ये बल भी ऊपर ही उठ रहा था। लेकिन जैसे ये सतह के ऊपर आ गई, ऊपर आते के साथ में ही क्या होगा भाई, अब इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ एक बल काम करेगा नीचे mg और दूसरा बल मैं। ये जो उत्प्लावन बल था ये अब खत्म। कब खत्म? जब इसको मैंने सतह से बाहर ले आया। तो I hope कि आपको उत्प्लावन बल समझ में आया। क्या होता है भाई कि जब कभी भी, सिंपल शॉर्टेड लाइन में सुनेंगे, जब कभी भी हम लिक्विड को या फिर मैं यूं कह लूं फ्लूइड को, मतलब गैस भी, जब कभी हम किसी तरल को हटाते हैं तो वो तरल ऊपर की दिशा में एक बल लगाता है। तरल को हटाया, तरल ऊपर की दिशा में एक बल लगाता है, उसी बल को उत्प्लावन बल कहते हैं। क्या समझे? जब कभी हम किसी तरल को हटाएंगे तो वो तरल ऊपर की दिशा में एक बल लगाएगा, उसी बल को हम उत्प्लावन बल कहते हैं। आइए एक बार अब देख लिया जाए। जब किसी वस्तु को तरल में डुबाया जाता है, है ना, तरल में डुबाया जाता है, डुबाने का मतलब भाई डुबाएंगे तभी तो हटेगा ना पानी वहां से या लिक्विड जो भी है, तो उस वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगता है। वस्तु पर ऊपर की ओर लगने वाले इस बल को उत्प्लावन बल कहते हैं। हम भी तो यही कह रहे हैं भाई कि ऊपर की तरफ जो बल लगेगा किसके द्वारा, जितना मैंने हटाया उसके द्वारा। उत्प्लावन बल की कुछ कंडीशंस देख लीजिए, ये हमेशा ही ऊपर की तरफ रहती है। उत्प्लावन बल अगर यहां पे अगर कोई चीज है, इसमें मैंने इसको डुबाया तो इस पे जो उत्प्लावन बल लगेगा ये सदैव ऊपर की तरफ लगेगा, साइड वाइड में कुछ नहीं भाई। अगला, गुरुत्व बल हमेशा वस्तु पर नीचे की तरफ लगता है। ये तो हो गया, इसके ऊपर ये कौन सा बल कहेंगे भाई, उत्प्लावन। और इसके ऊपर जो लगेगा एक और बल जिसको हम कहेंगे क्या, गुरुत्व बल। गुरुत्व बल का मतलब इसका वेट, तो ये नीचे की तरफ लगेगा हमेशा, ठीक है ना। गुरुत्व बल इसको हमेशा ही चाहता है कि भैया तुम तो नीचे आ जाओ, डूब जाओ, लेकिन उत्प्लावन बल उसको ऊपर की तरफ टांगता है। अब जो बल जितना भारी होगा, मतलब जितना ज्यादा शक्तिशाली होगा, ये चीज उतनी ऊपर जाएगी। मतलब अगर मान लीजिए उत्प्लावन बल ज्यादा है तो ये तैरेगा। इसमें देखिए, इसमें क्या हो रहा है, फोम पे उत्प्लावन बल ज्यादा है क्यों? क्योंकि ये फोम है ना हल्का होगा ना भाई, गुरुत्व बल उस पर कम लग रहा है। लेकिन सिक्के पे क्या हो रहा था भाई, गुरुत्व बल उसका ज्यादा था, उत्प्लावन बल कम लग रहा था, तो वो डूब गया। ठीक है ना, जो बल का मान ज्यादा होगा वही काम होगा। अगर उत्प्लावन बल ज्यादा है तो ये चीज तैरेगी, गुरुत्व बल ज्यादा है तो ये चीज डूब जाएगी। कब होता है ज्यादा, कब होता है कम, हम अभी जस्ट आर्किमिडीज का सिद्धांत जो डिस्कस करेंगे वहां पे कर लेंगे। ठीक है, अभी के लिए सिर्फ लाइन ऑफ एक्शन को समझेंगे कि भाई गुरुत्व बल का मान ज्यादा होगा तो इधर उसका विस्थापन, और उत्प्लावन बल का मान ज्यादा होगा तो ऊपर की तरफ इसका विस्थापन। ठीक है ना। अगला, उत्प्लावन बल तरल के घनत्व पर निर्भर करता है। यह सबसे बड़ा मुद्दा है भाई, घनत्व। ठीक है ना, जो उत्प्लावन बल है वो उसके घनत्व पर निर्भर करता है। अब घनत्व पर निर्भर करने वाले टर्म्स को थोड़ा सा हम डीपली समझते हैं। आप सभी ने सुना होगा मृत सागर के बारे में। मृत सागर जिसको डेड सी कहते हैं, हम ऐसा कहते हैं कि उसमें कोई भी मतलब फिश एंड ऑल ये सब उसमें जीवित नहीं रह सकती। जो नॉर्मल जो सादे पानी की जो मछलियां हैं वो उसमें जीवित नहीं रह सकती। या फिर ऐसा भी कहते हुए सुना होगा कि भाई अगर मैं मृत सागर में तैरने जाऊं तो मैं डूबूंगा नहीं। तो ये तैरने का क्या कॉन्सेप्ट था और मृत सागर का कोई कॉन्सेप्ट आ रहा है? तो एक बात समझिए, मैं यहां पे दो चीजें समझा रहा हूं कि एक बिंदु है, इस बिंदु पर नीचे की तरफ काम कर रहा भाई गुरुत्व बल। क्या काम कर रहा भाई? गुरुत्व बल। और इसी बिंदु पर ऊपर की तरफ काम कर रहा है वो है उत्प्लावन बल, क्योंकि अब तक अब आपको समझ में आ चुका है कि उत्प्लावन बल क्या होता है। तो ऊपर की तरफ उत्प्लावन, नीचे की तरफ गुरुत्व। आपको यह बात तो पता है ना, अगर आप मैं ऐसे डायग्राम बना करके पूछूं कि भाई इधर की तरफ है ना फाइव न्यूटन का फोर्स लग रहा है और इधर की तरफ थ्री न्यूटन का, तो आप क्या कहते हैं कि भाई ये ऑब्जेक्ट जो है ना वो इधर की तरफ चलेगी कितने से, five minus three newton, two newton से ये आगे की तरफ चलेगी भाई। तो मैं भी तो यहां पे यही कह रहा हूं कि जो ज्यादा होगा उधर चलेगी, ठीक है ना। तो देखिए मैं ऐसा समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि भाई अगर मैं तैर रहा हूं तो मुझे तैरना कैसे आएगा, मैं कैसे कहूंगा कि मैं तैर सकता हूं पानी में? तो मैं ऐसा बोल लूं कि मैं अपनी अपनी बॉडी के नीचे से, ठीक है ना, अगर ऐसा ये पानी है और इसके अंदर कोई व्यक्ति तैर रहा है भाई, ठीक है, तो इनको तैरने के लिए इन बंधु को क्या करना होगा, तो इन बंधु को करना होगा अपनी इस बॉडी के नीचे से, यहां से इतना पानी हटाना होगा कि वो पानी, अब आप हटाओगे तो उत्प्लावन बल लगेगा, तो भैया वो उतना पानी आपको ऊपर की तरफ टांग सके। मतलब आपके वेट से ज्यादा बल लगाओगे, उत्प्लावन बल का मान ज्यादा होगा तो आप तैरेंगे, नहीं तो डूब जाएंगे। अब एक तो तरीका यह है कि भैया स्विमिंग सीख ले, और दूसरा तरीका क्या है, जो मृत सागर इंट्रोड्यूस किया था वो। अब होता क्या है भाई, भार का कॉन्सेप्ट है। आपको यह तो समझ में आता होगा गुरुत्व बल जो है, अभी हमने जस्ट लिखा था F equals to M G, ये क्या होता है भाई, ये भार होता है।
ये क्या होता है? ये भार होता है। तो अगर मैं सिंपली समझेंगे, मृत सागर में तैर रहा हूं, मृत सागर का मतलब होता है जो जिसका पानी बहुत खारा है, मतलब उसमें नमक बहुत ज्यादा घुला हुआ है, यानी ऐसा कहूं वो गाढ़ा पानी है, सिंपल सा। वो कैसा पानी हो गया? गाढ़ा पानी। अब गाढ़ा पानी मैं हटाऊंगा तो उसका भार ज्यादा होगा ना। अगर मैं गाढ़ा पानी हटा रहा हूं तो क्या होगा भाई, उसका भार ज्यादा होगा। जैसे आपसे एक सिंपली पूछता हूं, अगर एक मग है, है ना, एक लीटर का, उसमें हनी भर दीजिए, और एक और मग है एक लीटर का ही, उसके अंदर आप पानी भर दीजिए, आप पाएंगे कि हनी वाला भारी होगा और पानी वाला हल्का होगा। क्यों? क्योंकि हनी गाढ़ा है ना। अब गाढ़ा है, मृत सागर जिसको कह रहे हो उसमें ज्यादा नमक घुला हुआ है, इसीलिए वो मृत सागर है। उसमें क्या किया आपने, आपने थोड़ा सा भी पानी हटाया तो उसका भार जो होगा वो कैसा हो जाएगा? ज्यादा। क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि उसका मास ज्यादा है। जी के मान में तो कोई परिवर्तन नहीं कर सकता ना, पृथ्वी पे 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ही होगी, बदल कौन जाएगा भैया ये मास? क्योंकि उसमें नमक ज्यादा घुला है ना, नमक ज्यादा घुला है, इसका मतलब क्या होगा, आप थोड़ा सा भी पानी हटाएंगे तो ज्यादा भार हटा देंगे, ज्यादा भार हटा देंगे मतलब ज्यादा उत्प्लावन बल आपके ऊपर लगेगा, मतलब आप इजीली उसके अंदर तैर सकते हैं। अब उसी जगह पे आप एक साफ जल में, साफ जल मतलब जैसे मैक्सिमम नदियां हमारे यहां मीठे जल की है, मीठे जल का मतलब क्या हो गया, साफ जल है उसका, उसमें सॉल्ट के परसेंटेज वैल्यू कम है। अगर उस जगह पे मैं नहाने के लिए गया, तैरने के लिए गया इनफैक्ट, तो मैं मुझे वहां पे ज्यादा पानी हटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसका मास जो होगा वो क्या होगा, कम होगा। अब उसका मास कम होगा तो वहां पे ज्यादा पानी जब मैं हटाऊंगा तब मैं वहां पे तैर सकता हूं। तो I think ये बात क्लियर होगी कि ये घनत्व का क्या लेना देना है। घनत्व मतलब क्या भाई, मास ज्यादा मिल रहा है मतलब घनत्व ज्यादा है ना। हनी में तैरना आसान होगा ना कंपैरेटिवली अगर पानी में तैरने की बात करें उससे। अगर केरोसिन में तैरना हुआ और ज्यादा भैया टिपिकल होगा क्योंकि वो और पतला होता है, उसका घनत्व और कम होता है, ठीक है ना। तो मतलब यहां तक हमें एक बात समझ में आ गई कि अगर किसी किसी भी ऑब्जेक्ट को, कोई भी ठोस अगर किसी तरल में जाएगा तो वो तरल अपने अंदर भैया वेलकम नहीं करने वाला। वो तरल क्या कहेगा, भैया मत आओ यार, तुम ऊपर ही जाओ, ठीक है, ऐसा करके याद कर लेंगे। जब किसी तरल के अंदर किसी ठोस को डुबाएंगे तो वो तरल उस ठोस पे ऊपर की ओर एक बल लगाता है जिसको उत्प्लावन बल कहते हैं। मैंने बहुत सारे एग्जांपल्स आपको दे दिए जहां से आप समझ भी सकते हैं कि आपके नित्य प्रतिदिन की घटनाक्रम में यह सम्मिलित है, ठीक है। चलिए तो भाई आगे बढ़ जाते हैं जरा इसके अंदर।
हम एक बार देख लेते हैं कि उत्प्लावकता क्या होगी, ठीक है ना। वो उत्प्लावन बल था और ये जो पूरी फिनोमिना, जो ये पूरा घटनाक्रम है, उसी को उत्प्लावकता कहते हैं। मतलब तरल पदार्थों का वह गुण जिससे वह अपने अंदर डुबोई जाने वाली प्रत्येक वस्तु को ऊपर की ओर धक्का या बल लगाते हैं, उत्प्लावकता कहलाता है। ये जो उसकी प्रॉपर्टी है उसी को हम क्या कहते हैं भाई, उत्प्लावकता। ये तो हम कहते आ रहे हैं कि तरल में जब किसी ठोस को डुबाएंगे तो वो ठोस को ऊपर की ओर धकाएगी, जिसको हम उत्प्लावकता कहते हैं, ठीक है। अब थोड़ी सी और बात कर लेते हैं इसके बारे में। तरल पदार्थों द्वारा ऊपर की ओर बल लगाए जाने वाले गुण को उत्प्लावकता कहते हैं। किसी तरल पदार्थ का उत्प्लावकता उसके घनत्व, मतलब उसकी जो डेंसिटी होती है उस पर निर्भर करती है। जिस तरल का घनत्व अधिक होगा वह अधिक उत्प्लावन बल लगाएगा। यही तो अभी डिस्कस करके ले आए कि वो जो मृत सागर था, जो हनी था, उसका घनत्व ज्यादा है भाई, लेकिन जिनका घनत्व कम होगा, है ना, जैसे कौन है भाई, तो तारपीन हो गया, जल हो गया, पेट्रोल हो गया, केरोसिन हो गया, है ना, अल्कोहल हो गया, इनका घनत्व क्या है, कम है। तो कम घनत्व है तो कम बल लगाएंगे, ज्यादा घनत्व था तो वो ज्यादा बल लगा रहे थे, इनका कम घनत्व है तो कम बल लगाएंगे, ठीक है ना। चलिए एक एग्जांपल जरा देख लेते हैं हम। जैसे सोने का जो घनत्व है ये दिख रहा है आपको 19,300 केजी पर क्यूबिक मीटर, जबकि पानी का घनत्व देखेंगे तो मात्र 1000 केजी पर क्यूबिक मीटर होता है। अब ऐसा देखने से प्रतीत हो रहा होगा कि ये बहुत ज्यादा गाढ़ा होगा, मतलब घनत्व ज्यादा है चूंकि ये ठोस है अल्टीमेटली, और ये क्या है भाई, द्रव है तो इसका घनत्व ऑब्वियसली कम होगा। लेकिन क्या ऐसा कारण होता है जिसके कारण इतने घनत्व होने के बावजूद भी अगर इसके नाव जैसी कोई स्ट्रक्चर बनाओ, कोई प्लेट बना दो तो वो पानी पर तैरेगी, और वहीं उसकी जगह पे अगर लोहे की कील बना दी जाए तो वो उसके अंदर डूब जाएगी। आखिर ऐसे कौन से फैक्टर हैं जिसके कारण जो लोहा होता है, है ना, उसकी कील डूब जाती है और उससे बनी हुई नाव वो हमेशा तैरती रहती है। इन्हीं सभी फैक्टर्स को हम देखेंगे अपने आगे अगले सेगमेंट में, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा कंपैरिजन जो गुरुत्व बल है और उत्प्लावन बल है उनके बीच में। हम अभी इतने दूर से डिस्कस करते हुए यही आ रहे हैं कि भाई यहां पे जो गुरुत्व बल है वो हमेशा नीचे की तरफ लगता है क्योंकि ये पृथ्वी द्वारा लगाया जाता है, और अगर हम उत्प्लावन बल की बात करते हैं तो ये उस वस्तु पर जो वस्तु डूबने के लिए आई है उसके ऊपर हमेशा ही ऊपर की दिशा में लगाया जाता है। मतलब एक सिंपल सी बात कि गुरुत्व बल जो है ये किधर कार्य करेगा, हमेशा नीचे, और उत्प्लावन बल हमेशा ही ऊपर की तरफ। गुरुत्व बल जो पृथ्वी द्वारा लगाया जाएगा, है ना, गुरुत्व बल पृथ्वी द्वारा लगाया गया बल है, जबकि यह तरल पदार्थों द्वारा लगाया गया बल है। जो उत्प्लावन बल है, जिस तरल में उस ठोस को डुबा रहे हैं उस तरल द्वारा लगाया जाता, उस ठोस द्वारा बल नहीं लगाया जाता।
उस ठोस में जो बल लग रहा है जिसके कारण वो नीचे जा रही है वो गुरुत्व बल है, लेकिन वो फ्लूइड उस वस्तु के ऊपर ऊपर की दिशा में एक बल लगा रही है जिसको हम कह रहे हैं उत्प्लावन बल, मतलब वो तरल पदार्थों द्वारा लगाया जाएगा। अगला पॉइंट, यह किसी वस्तु के भार के बराबर होती है। भाई ये जो गुरुत्व बल है ये अल्टीमेटली क्या है, उस ऑब्जेक्ट के वेट के बराबर है, वही तो है गुरुत्व बल, उसी वेट को तो गुरुत्व बल कहते हैं भाई। जबकि अपन उत्प्लावन बल की जब हम बात करेंगे तो ये जितना फ्लूइड ये हटाएगा, जितना ये तरल हटाएगा, उस हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है ये। मतलब ये तरल के भार पर निर्भर करता है और ये किसके भाई, वस्तु के भार पर निर्भर करता है। और तरल में पूरा तरल नहीं, हटाए गए तरल, ठीक है, किसके ऊपर, सिर्फ हटाए गए तरल, जितना आपने डिस्प्लेस किया सिर्फ उसी को। भाई जितना, एक बात समझिए, इतना बड़ा सा टब है, उसके अंदर जितना सा फ्लूइड मैं डिस्प्लेस करूंगा, सिर्फ डिस्टर्ब जो हुआ है फ्लूइड वही बल लगाएगा ना ऊपर की तरफ, बाकियों को क्या लेना देना भाई, ठीक है ना। तो मतलब इसी के ऊपर अब बेस्ड है हमारा जो सबसे आखिरी लाइन यहां पे हम देख रहे हैं, इसी के ऊपर हमारा बेस्ड है Archimedes principle. जो हमारा आर्किमिडीज का जो सिद्धांत है ये उसी लाइन पर बेस्ड है भाई। क्या कहा है आर्किमिडीज ने? तो भाई इतना तो समझ में आ चुका है कि जब किसी सॉलिड को किसी फ्लूइड के अंदर डालते हैं तो ये फ्लूइड इसके ऊपर क्या कहते हैं भाई, इस फ्लूइड ऊपर की तरफ बल लगाती है जिसको उत्प्लावन बल कहते हैं। अब बारी इस बात की है कि इस बल का मान कितना होगा। बल है तो कुछ ना कुछ वैल्यू तो होगी भाई, डायरेक्शन तो बता दिया, वैल्यू तो बताइए, वैल्यू क्या होगी। तो आप एक बात समझिए, जितने फ्लूइड को आपने डिस्टर्ब किया है, डिस्टर्ब किया मतलब विक्षेपित किया है, हटाया है, उस हटाए गए फ्लूइड के वेट के बराबर लगता है ये। क्या लगेगा भाई, जितना फ्लूइड हमने हटाया उस हटाए गए फ्लूइड के वेट के बराबर ऊपर की दिशा में एक बल लगता है। अब कहेंगे यार ये वेट और बल का क्या कंसेप्शन, तो एक बात समझिए, यहां से मान लीजिए मैंने इतना फ्लूइड क्या किया भाई, हटा दिया, तो जितना फ्लूइड हटाया इस फ्लूइड का वेट होगा ना, इस फ्लूइड का भार होगा ना भाई, इसी भार के बराबर ये ऊपर की तरफ बल लगाता है, क्योंकि जो बल है मतलब जो भार है, भार जो है वो भी क्या है भाई, बल ही तो है, F equals to M G. लेकिन ये mg कौन सा, तो ये हमारे तरल, कौन सा तरल, हटाए गए तरल, हटाए गए तरल का ये द्रव्यमान है। और ये जो G है, अगर हम पृथ्वी की बात करें, पृथ्वी पर है, तो ये तो भाई 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर गुरुत्वीय त्वरण, ये तो फिक्स है। अब हटाए गए तरल का ये हो जाएगा हमारा द्रव्यमान। तो अब सिंपल सी बात आती है कि भाई फिर से मैं मृत सागर को कंपेयर कर दूं यहां पर भी, तो भाई अगर हटाया गया द्रव्यमान अगर वो ज्यादा सॉल्टेड है, ज्यादा गाढ़ा है, जिसका घनत्व ज्यादा है, उसका द्रव्यमान ज्यादा होगा, वहां बल ज्यादा लगेगा। मतलब वहां पे जो विक्षेपित जल है, जितना जल हटाया, जैसे ये, ये जो बोट आपको दिख रही है तैर रही है, तो क्या कर रही होगी भाई, इस बोट ने देखिए यहां पे ये पानी आपको हिलता हुआ दिख रहा होगा, ये क्या कर रही है, उस पानी को हटा रही है। अब जितना पानी हटाया उसी के वेट के बराबर इसके ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रहा है जिसके कारण ये टंगी है। तो अब बात एक बात इसकी आती है कि भाई यहां पे इस जगह पे अगर आप देखें तो दो डायरेक्शन में बल लग रहा है। एक जो नीचे की तरफ बल लग रहा है वो भी लग रहा है कितना भाई, mg, और ऊपर की तरफ भी लग रहा है वो भी mg, लेकिन मैं इसको नया नाम दे देता हूं, मैं लिख लेता हूं एम डैश जी। अब यहां पे जो mg नीचे की तरफ लग रही है ना, ये है हमारे नाव का भार। ये किसका भार हो गया भाई, नाव का। ये नाव जितनी भारी है, नाव के ऊपर जो बल लग रहा है वो ये गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है जिसके कारण उसका भार है। लेकिन ये mg डैश जो ऊपर की तरफ लगा रही है जिसके कारण ये टंगा हुआ है, ये mg डैश या सॉरी m डैश जी ये जो है ये हटाए गए तरल का भार है। जितना तरल आपने हटाया है ये हटाए गए तरल का भार है। अब देखिए होने को तो दोनों भार लिख रहे हैं लेकिन फॉर्मूला लिख रहे हैं हम mg, mg तो mg तो ये फोर्स ही होता है ना, मतलब ये अल्टीमेटली बल ही है ना। तो मतलब ये हुआ सीधा सिंपल सा कि किसी लिक्विड के अंदर हमने जैसा कि कहा अगर किसी सॉलिड को डुबाते हैं तो वो लिक्विड नहीं चाहता कि भैया आप हमारे अंदर आ जाओ, तो वो उसको ऊपर की तरफ धकाता भैया बाहर जाओ। तो जब वो बाहर की तरफ धका रहा है तो कौन सा लिक्विड भैया कहेगा कि तुम बाहर जाओ, तो सिर्फ वही लिक्विड कहेगा जिसको आप हटाओगे। इस लिक्विड को यहां पे देखिए, यहां पे हमने इस लिक्विड को कुछ भी नहीं छेड़ा ना, तो यहां पे अगर कोई कहे कि यहां पे उत्प्लावन बल लग रहा है तो भाई मैं कहूंगा ना कुछ भी उत्प्लावन बल नहीं लग रहा। लेकिन हां अगर यहां पर भी कोई सब्सटेंस आ जाए जिसके ऊपर नीचे गुरुत्वाकर्षण बल लगे तो इस पे भी उत्प्लावन लगने लगेगा। लेकिन अगर यहां पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ये खुला तल है मात्र, तो यहां कोई उत्प्लावन बल नहीं है, यहां कोई उत्प्लावन बल नहीं है। उत्प्लावन बल आएगा ही तब जब आप लिक्विड को, आप फ्लूइड को विक्षेपित कर देंगे, हटाएंगे, क्योंकि वो उत्प्लावन बल का मान आपके हटाए गए तरल के भार पर निर्भर करता है और बाकी किसी पर नहीं। चलिए तो आइए एक बार देख लें आर्किमिडीज ने क्या कहा। तो आर्किमिडीज ने कहा कि जब किसी वस्तु जब किसी वस्तु को किसी तरल में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबाया जाता है, इसकी भी हम बात करेंगे। आपने देखा होगा कोई चीज पूर्ण रूप से डूब जाती है, कुछ आंशिक। ये जैसे आपको दिख रहे हैं आंशिक, कुछ हिस्सा डूबा हुआ है, ठीक है ना। आप जैसे देख पाएंगे तो तीन केसेस बन सकते हैं यहां पे कि कोई चीज है ना ऊपर तैर रही है, कोई चीज बीच में है और कोई चीज पूरी तरीके से डूब चुकी है। इसकी हम चर्चा करेंगे अभी, एक बार बस रीड करते हैं, इसके बाद हम इसकी चर्चा करते हैं कि क्या मतलब होता है। अगर वो पूर्ण रूप से आंशिक रूप से डुबाया जाता है तो वह ऊपर की दिशा में एक बल का अनुभव करती है जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के, जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। यही तब से हम डिस्कस करते आ रहे हैं कि भाई हटाए गए तरल के भार के बराबर ये ऊपर की तरफ लगेगा, यही है हमारा उत्प्लावन बल, उत्प्लावन बल, ठीक है, यही है हमारा उत्प्लावन बल।
ठीक है ना। और ये जो नीचे की तरफ लग रहा है ये हमारा है गुरुत्वीय बल, ठीक है। आइए चलते हैं हम एक डिस्कशन पे, हम जरा समझते हैं कि ये तीन कौन सी केसेस हो सकती हैं। तो ये जो तीन केसेस है हमारे पास, एक बार देखेंगे कि भाई अगर हमने तीन कंटेनर रख लेते हैं, एक ये कंटेनर रख लिया, एक और कंटेनर रख लिया, ठीक है, और एक और यहां पे कंटेनर रख लेता हूं मैं। ये आपके सामने ये तीन कंटेनर आ गए। इन तीनों कंटेनरों में अगर मैं बात करूं तो मैं ऐसा कहता हूं कि भाई इन तीनों कंटेनरों में मैं भर देता हूं क्या, एक सेम जल, मतलब पानी भर देता हूं। सभी जगह पे यहां भर देते हैं पानी, तो इसमें भी भर दिया भैया पानी, ठीक है, इसमें भी भर दिया पानी और इसमें भी भर दिया पानी। अब तीनों में क्या करना कि यहां पे मैंने एक बॉल रखा, एक गेंद, ठीक है, तो वो मेरी गेंद जो है वो यहां कहीं पे आ गई, मतलब ये डूब गई, ठीक है। एक स्थिति ऐसी है कि ये ऐसी है गेंद मेरी, मतलब आधी डूबी हुई और आधी तैर रही है, और एक ऐसी स्थिति है कि ये बिल्कुल ऊपर की तरफ ऐसा तैर रही है, जैसे आप है ना कोई प्लेट हो, स्टील का जो प्लेट होता है उसको तैराइए बिल्कुल ऊपर तैरेगी। जो प्लास्टिक की बॉल आती है जिसे हम खेल रहे होते हैं उसको आप डुबाइए, आधा डूबती है और आधा तैर रही होती है। एक ऐसी चीज जो ये डूब गई पूरी तरीके से, इसके अंदर समाहित हो गई। आखिर इन तीनों में क्या अंतर रहा? तो इन तीनों में अगर अंतर देखेंगे तो यहां पे समझिए कि यहां पे इस, इस पिंड के ऊपर जो बल कार्यरत है, इस पे दो बल कार्यरत है। एक नीचे की तरफ आपको पता है भाई mg, और ऊपर की तरफ इसमें जो काम कर रहा है वो काम कर रहा उत्प्लावन बल, ठीक है ना। तो मैं इसको कह लेता हूं एम डैश जी, ये उत्प्लावन बल है। तो ये कब कंडीशन होगी? तो मैं कहूं यहां पे कि जब mg का मान ज्यादा हो जाए मेरे एम डैश जी से, मतलब ऐसा मैं कहना चाह रहा हूं कि जब कभी आपको ऐसा प्रतीत हो कि ये गुरुत्वीय बल, गुरुत्वीय बल ज्यादा हो जाए हमारे उत्प्लावन बल से, उत्प्लावन बल से ज्यादा हो जाए, तो भाई जो ज्यादा होगा उधर डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। ये नीचे की तरफ ये बल ज्यादा हो गया तो ये पूरा का पूरा जो है बॉल ये नीचे बैठ जाएगा भाई, थोड़ी देर बाद जाकर के पेंदी में बैठ जाएगा। यहां क्या केस दिख रहा है, तो यहां पर फिर से देखेंगे तो हमारे पास वही दो कंडीशन है। इस पे भी, इस बॉल पे भी नीचे की तरफ काम कर रहा है वो है mg, और ऊपर की तरफ जो काम कर रहा है वो है हमारा एम डैश जी। मैं अगर इनको लिखना चाहूं तो मैं इसको लिख सकता हूं, ये क्या क्या हो जाएंगे भाई, तो वही एम जी एम जी ये लगभग बराबर हो गया किसके, एम डैश जी के। ठीक है, ये तो अब समझ में आ गया होगा कि यहां पे क्या लिखूंगा मैं, गुरुत्वीय बल, जो इसका गुरुत्वीय बल है वह बराबर हो जाएगा, है ना, लगभग बराबर कहने का मतलब कि बराबर ही है, आप तो मान के चलिए लगभग बराबर हो जाएगा ये किसके भाई, उत्प्लावन बल के। तो जब दोनों बल बराबर हो गए तो आप देखिए आंशिक रूप से डूबा है, जैसे बोट चलती है आंशिक रूप से डूबना पड़ता है भाई इसको। अगर इसी प्रकार से हम अगले केस में आते हैं, हम यहां पे बात करें तो यहां आपको प्रतीत होगा कि भाई ये नीचे की तरफ इस पे काम कर रहा भाई एमजी, और ऊपर की तरफ काम कर रहा भाई इसके ऊपर एम डैश जी, नीचे की तरफ एमजी और ऊपर की तरफ एम डैश जी, और यहां पे जो रिलेशनशिप देखने को मिलेगा वो रिलेशनशिप हो जाएगा कि मेरा जो यहां पे mg है, मतलब जो इसके ऊपर जो गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है उसका मान अब कम हो गया है और एम डैश जी का मान यहां पर ज्यादा है। तो इस केस में क्या लिखेंगे भाई, तो इस केस में मैं लिखूंगा गुरुत्वीय बल कम है उत्प्लावन बल से। और यही जो आखिरी ये जो स्टेटमेंट दिख रही है, यही स्टेटमेंट का प्रयोग करते हैं, इसी कंडीशन का हम प्रयोग करते हैं अगर मुझे कोई शिप या कोई बोट चलानी होती है। ठीक है, क्या होना होता है भाई, अगर आपको तैरना है, आप स्वयं भी जब तैर रहे होते हैं, आपको अगर तैरना है तो आप आइडियली क्या चाहते हैं, तो आप यही चाहेंगे ना भाई कि आपका ऊपर की तरफ जो बल लग रहा है, ये जो एम डैश जी है, ये जो ऊपर की तरफ लग रहा है, इस बल का मान हमेशा क्या रहे भाई, इस बल का मान हमेशा ज्यादा रहे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा भाई, तो मैं कहूंगा कि भाई अपने वेट से, इस ये जो आपका वेट है इससे ज्यादा पानी यहां पे विक्षेपित कर दो, हटा दो इससे ज्यादा पानी, अपने वेट से ज्यादा पानी हटाओ, तो वो फिर क्या करेगा भाई, वो ज्यादा उत्प्लावन बल लगाएगा। अगर आप अपने वेट के बराबर ही फ्लूइड डिस्प्लेस कर रहे हैं तो ये सेकेंड केस है, दोनों बल बराबर हो गए। अब जैसे ये हुआ कि आपका वेट जो है वो ज्यादा हो गया और आपने जो फ्लूइड डिस्प्लेस किया उसका वेट जो है वो कम रह गया, तो भाई ये क्या हो जाएगा, फिर इस केस में तो हमको देखने को मिलेगा कि ये जो वस्तु है वो डूब गई। तो यही चीज होती है कि अगर एक शिप की बात करते हैं तो उसका जो शेप बनाया जाता है कुछ इस प्रकार से जो वी शेप बनता है, उसका कारण क्या है, तो आप एक बात समझेंगे। यहां पे जितना ज्यादा, ये आप समझ पा रहे होंगे I think इस शिप को कि भाई इसका जो ये फ्रंट व्यू है, अगर मैं इधर से देखता हूं, इधर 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 खड़े होकर के, तो ये मुझे ऐसा ही ना दिखेगा, ये ऐसे वी शेप में, तो मैं उसी को बना रहा हूं। ये अगर आप इसमें देखेंगे तो ये जैसे जैसे इसके ऊपर आप सामान भार बढ़ाते जाइए, आप भार बढ़ाएंगे तो क्या होगा भाई, इसका जो ये एमजी वाला वेट है ये बढ़ता जाएगा।
और जैसे जैसे ये बढ़ेगा वैसे वैसे ये नाव क्या होगी, अंदर डूबेगी। जब ये डूबेगी, जब ये डूबेगी तब देखिए मैं ऐसा बनाता हूं भाई, जब ये नाव के ऊपर कुछ भी बहुत ज्यादा लोड नहीं है तो ये नाव यहां तक डूबी हुई है, ठीक है ना, मतलब इजीली चल रहा है। इसको अगर घर्षण की भी बात करें ना, जो फ्लूइड लिक्विड द्वारा, पानी द्वारा जो घर्षण दिया जाएगा वो भी कम है, क्योंकि नाव का मुख्य हिस्सा, मैक्सिमम हिस्सा जो है ऊपर है। अब मैंने क्या कहा कि अब इसके ऊपर कुछ भार रख दीजिए, कुछ सामान इस बोट पे अब बढ़ गया, कुछ सामान ले आए और रख दिए। तो जैसे ही मैं इस बोट पे कुछ सामान ले आकर के रख रहा हूं, ये सामान की वजह से अब इस बोट का जो वेट है वो क्या हो जाएगा भाई, बढ़ जाएगा ना, ठीक है। अब बढ़ेगा तो क्या होगा, तो ये नाव और ज्यादा पानी में डूब जाएगी। और वेट बढ़ाइए तो मैं कहूंगा ये नाव और पानी में डूब जाएगी, और बढ़ाएंगे फिर मैं कहूंगा भैया और ये पानी में डूब जाएगी। अब हो क्या रहा है, पानी में डूबने से इसको फायदा क्या हो रहा है भाई? तो एक चीज समझिए, जब ये नाव अपने शुरुआती स्टेज पे थी, मतलब मैं अगर बात करूं सिर्फ और सिर्फ इतने डिस्टेंस की, यहां पे सिर्फ इतने दूरी पे अपने इनिशियल स्टेज पे, जब भार कम है तब भाई वो सिर्फ इतना सा ही पानी हटा रही है। ये जो वी बना है ना, यही इतना सा पानी हटा रही है। क्या हटा पा रही है भाई, ये जो अपना वी बना हुआ है, थोड़ा सा इसको बोल्ड करते हैं, जब शुरुआती में बात करें तो ये जो वी बन रहा है सिर्फ इतना ही पानी हटा रही है और रुकी हुई। भार बढ़ा तो उसका शेप ऐसा कि अब वो ज्यादा पानी हटाएगी, भाई वी शेप है ना, और भार बढ़ा तो ये और चौड़ी हो गई। भाई जितना नीचे डूबती जाएगी उतना चौड़ा होती जाएगी ना नाव, और जितना चौड़ा होगी उतना ज्यादा आप पानी हटाएगी। अगर आप अंदर देखेंगे तो आप अंदर देख पा रहे होंगे कि शुरू में बस इतनी सी पानी हटाया उसने, शुरू में बस इतना सा पानी, बाद में ये बढ़ गया पानी और बढ़ा और बढ़ा, अब आखिरी टाइम पे देखेंगे तो इतना सारा पानी हटा रही। मतलब क्या हो रहा है भाई, उसको जो पाइवोटल शेप का बनाते हैं, जो ऐसा वी शेप्ड बनाते हैं, उसका मुख्य कारण यही है कि जैसे जैसे नीचे दबेंगे वैसे वैसे उसकी चौड़ाई बढ़ती जाएगी और ज्यादा पानी विक्षेपित होगा। इसीलिए तो एक प्लेट रखते हैं, जैसे यहां पे ये रखा हुआ है, यहां पे मैं एक प्लेट रख दूं तो प्लेट तैरता है, फ्लोट करता है। कारण भाई प्लेट की पेंदी देखो आप कितना ज्यादा चौड़ा होता है, उसको जब पानी में रखेंगे तो वो अपने वेट से ज्यादा पानी विक्षेपित कर देगी। और जैसे ही किल की बात करते हैं, कांटी की बात करते हैं, वो क्या करता है भाई, ऐसे ये कांटी हो गई, अब इसका भार बहुत सारा है और पानी बहुत कम विक्षेपित करता है, अपने नीचे से कम पानी हटाता है तो ये डूब जाएगा। ठीक है, तो मतलब ये बात समझ में आ गई कि ये तीन केसेस क्या पॉसिबल हो सकते हैं भाई। तो ये आर्किमिडीज ने जो हमें नियम दिया, जो उनका सिद्धांत आया, उसके आधार पर हम ये कह पा रहे हैं कि भाई ये तीन केसेस बन सकते हैं कि कब कोई वस्तु डूब जाएगी, कब आंशिक रूप से डूब करके तैरेगी और कब वह पूर्णतया ऊपर की तरफ तैरेगी। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो इनका जो प्रमुख अनुप्रयोग है, तो पहला तो भाई जलयानों तथा पनडुब्बियों के डिजाइन बनाने के काम में आता है, जो अभी डिस्कस करके मैं ले आ रहा था कि ये वी शेप्ड बना देते हैं। अगला, दुग्ध मापी जो दूध के किसी नमूने की शुद्धता जांच करने के लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है ना। दूध की जो शुद्धता जांचते हैं उसमें भी इसका उपयोग करते हैं भाई, ठीक है ना। दूध की शुद्धता जांचने का मतलब क्या होता है, अगर उसके अंदर आप पानी मिलाएंगे तो उसका घनत्व तो कम होता जाएगा ना, और दूध अगर प्योर होगा तो भैया वो गाढ़ा होगा, तो इस चीज को तो यहां से नापा जा सकता है, ठीक है ना। अगला, हाइड्रोमीटर जो द्रवों के घनत्व को मापने के लिए प्रयुक्त होता है। हाइड्रोमीटर है जो द्रवों का घनत्व बताता है, मतलब कौन सा द्रव ज्यादा गाढ़ा है, कौन सा द्रव पतला है, उसको मापने के लिए यूज करते हैं, उसको हम हाइड्रोमीटर कहते हैं। ये भी आर्किमिडीज के प्रिंसिपल पर ही बेस्ड है भाई। चलिए और आगे बढ़ जाते हैं कि पानी की सतह पर किसी वस्तु को रखने पर तैरना या डूबना, जो हम अभी सीख के आ रहे हैं उसके बारे में ये बात करते हैं। तो आप जो अभी हम सीख करके आ रहे हैं वहां से आपको दिख रहा होगा, ये देखिए ये जो वी, वी शेप्ड जो दिख रहा है, ठीक है ना। अच्छा, एक और चीज यहां पर देखेंगे कि ये जो कैलकुलेशन जो अभी जस्ट हमने यहां पे देखा कि ये कैलकुलेशंस कैसे निकालेंगे, वो हटाया गया पानी, कह रहे हैं ना बार बार कि हटाया गया जल, वो हटाया गया जल कैसे पता चलेगा? तो हटाए गए जल के लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट अगर आप यहां पे देख पा रहे होंगे, ये देखिए पानी बिल्कुल यहां तक भरा हुआ है। अब इसके अंदर ये जो दिख रहा है एक पीले कलर का यहां पे, ये इस बॉक्स को ले आकर के इसके अंदर डुबाया। अब जब मैं इसको डुबाऊंगा तो ये जितना होगा, इसका ये आयतन ये जितना होगा, इसके बराबर क्या करेगा भाई, तो इसमें से पानी को उछाल देगा बाहर। अब ये पानी उछाल करके कहां चला गया, एक दूसरे बीकर में हमने स्टोर कर लिया। अब इस बीकर में जो स्टोर किया है इसको मैं क्या कर लूं, इसको मैं वेट कर लेता हूं। जितना इसका वेट, जितना इसका भार आएगा, उतना ही उत्प्लावन बल इस ठोस पर ऊपर की तरफ लग रहा होगा। अगेन एक बार और रिपीट करता हूं भाई, आपको क्या करना है, आप एक इस तरीके से कंटेनर ले लीजिए, इसको बिल्कुल लबालब यहां तक पानी से भर दीजिए, यहां तक बिल्कुल लबालब पानी से भरा हुआ है। अब जैसे इसके अंदर कोई ठोस इसके अंदर डुबाएंगे तो ये ठोस जैसे ही अंदर आएगा इसका पानी क्या हो जाएगा, बाहर चला जाएगा। अब इसके लिए अरेंजमेंट बना लिया, क्या अरेंजमेंट कर ले भाई, तो ये इसमें अरेंजमेंट कर लिया, बोले भाई पूरी तरीके से मत भरो और यहां पे एक ऐसा होल दे दो। यहां से क्या कर लिया, तो यहां से एक इस तरीके से बना लिया, यहां तक पूरा पानी भर दिया, यहां पे एक कंटेनर रख लिया, इसमें जैसे ही ठोस डालेंगे यहां का पानी उछल करके इसमें चला जाएगा और इसका वेट कर लेंगे हम, ठीक है ना। चलिए और थोड़ा सा एक बार रीड कर लेते हैं, सीख तो चुके ही हम, एक बार रीड कर लेते हैं भाई। हमने अभी आर्किमिडीज का सिद्धांत देखा, इस सिद्धांत के अनुसार जब किसी वस्तु को तरल मतलब पानी में डुबाया जाता है तो तरल द्वारा उस वस्तु पर एक उत्प्लावन बल लगता है, यह बल वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है, अर्थात उत्प्लावन बल के बराबर होता है, है ना। यही डिस्कस किया अभी। यदि वस्तु का भार उसके द्वारा हटाए गए तरल के भार से अधिक होगी तो वस्तु डूब जाएगी, और यदि वस्तु का भार उसके द्वारा हटाए गए तरल के भार से कम हो अथवा बराबर हो तो वस्तु तैरेगी। ये देखिए बराबर हो या कम हो तो ये तैर रही है दोनों केस में, एक में आंशिक रूप से डूब के और एक में पूरी तरीके से ऊपर सतह पे, और जैसे ही ज्यादा है ये डूब गई। यही हमने अभी सीखा भाई, ठीक है। तो मतलब यहां तक में हमने ये देख लिया कि भाई उत्प्लावन बल और उसके लिए जो आर्किमिडीज का सिद्धांत था वो किस तरीके से बिहेव करता है। अब हम बात कर लेते हैं उस आपेक्षिक घनत्व की, जिस घनत्व के ऊपर ये सब बातें चल रही थी कि भाई अगर कोई ज्यादा घनत्व का होगा तो उसमें थोड़ा सा भी फ्लूइड हटाएंगे तो उसमें इजीली तैर सकते हैं, और अगर जिसका घनत्व कम होगा उसमें बहुत सारा फ्लूइड हटाना पड़ेगा। मतलब घनत्व का मतलब क्या है, तो एक बात समझिए, घनत्व को ऐसे, इसकी हम बात करेंगे, लिक्विड में घनत्व की बात करेंगे, हम सिर्फ घनत्व शब्द का मतलब समझना चाहते हैं। आपके क्लासरूम में, एक क्लासरूम के अंदर अगर पंद्रह बेंचेस लगी हुई हैं और दो बेंचों के बीच में अच्छा बढ़िया स्पेस है, मतलब इजीली जा सकते हैं आ सकते हैं, एग्जाम होना है, अब भाई किसी ने देखा और बोला यार नहीं आ रही है, इसमें और बेंचेस लग सकते हैं क्योंकि एक बेंच पर एक ही बच्चा बैठेगा, तो उन्होंने कहा एक काम करिए इसके अंदर पच्चीस बेंचें लगा दीजिए। अब जहां लगनी थी पंद्रह, उस कमरे में लग गई पच्चीस, तो अब तो जाने आने की भी जगह नहीं बची ना, तो घनत्व बढ़ा कि घटा? तो आप कहेंगे भैया घनत्व बढ़ा, ठीक है ना, उसमें पदार्थ की मात्रा बढ़ गई और उस कमरे का जो आयतन था वो तो सेम रहा, कमरा थोड़ी बड़ा कर देंगे, कमरा तो उसी डायमेंशन का रहा, लेकिन उसके अंदर जो पार्ट था, जो उसके अंदर द्रव्यमान था पहले बेंचेस का, उसको बढ़ा दिया। अब किसी ने यह कहा कि हमने यार इसमें दस रखो बस, तो उसका घनत्व क्या हो गया, कम हो गया, ठीक है ना। तो देखिए घनत्व का मतलब उस पदार्थ की मात्रा से है, घनत्व का मतलब क्या है, उस पदार्थ की मात्रा से, और जो पदार्थ की मात्रा है उसके घनत्व को इसलिए डिस्कस करना जरूरी है क्योंकि जैसे देखिए अगर ये ऑब्जेक्ट आ रहा है और इसके अंदर डूब जा रहा है, और यही होगा अगर ये अधिक घनत्व का होता, इतना ही ये फ्लूइड हटाता और वो नहीं डूबता। चलिए एक बार देखते हैं और इसका आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो देखिए किसी पदार्थ की आपेक्षिक घनत्व, मैंने अभी क्या सिखाया, घनत्व। अब यहां पे कहने क्या आपेक्षिक घनत्व मतलब relative density. Relative density जैसी कही जाती है मतलब किसी से किसी का कंपैरिजन, भाई रिलेशन तो यही होता है ना, तुलना। तो मतलब आपेक्षिक घनत्व का मतलब क्या है भाई, यहां पे एक तुलना करेंगे, किसका तुलना करेंगे भाई, उस पदार्थ का घनत्व वह पानी के घनत्व का अनुपात है। जब हम डेंसिटी, जब हम घनत्व की बात करते हैं तो हम जो रेफरेंस लेते हैं वो लेते हैं पानी को, मतलब पानी का जो घनत्व है उससे अगर किसी का घनत्व ज्यादा है या उससे किसी का घनत्व कम है, उसी के बेसिस पे कंपेयर करते हैं। तो मतलब एक चीज तो समझ में आया कि आपेक्षिक घनत्व में जो नीचे आएगा ये हमेशा ही क्या आएगा भाई, ये आएगा पानी।
हमेशा ही क्या चलेगा भाई, नीचे में पानी। एक बात और मैं सिखा दूं, जब कभी भी कहीं पर रिलेशन निकालना होता है, कहीं पर भी आपको अगर रिलेशन निकालना है तो रिलेशन निकालते समय एक बात ध्यान में रखेंगे, कोई तुलना होने आएगा और किसी से तुलना की जाएगी, ठीक है, किसी की तुलना किसी से की जाएगी, तो यह फॉर्मूला ध्यान में रख लेंगे, की अपॉन से। क्या होगा हमेशा, की अपॉन से या का अपॉन से आपको दिख जाएगा। ये क्या कहना चाह रहा हूं मैं, थोड़ा सा इस टॉपिक से हट रहा हूं क्योंकि ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर आपेक्षिक को समझना चाहते हैं, रिलेटिव को समझना चाहते हैं, क्योंकि ये आज ही नहीं आगे भी आएगा। यहां तो घनत्व शब्द है, ये घनत्व तो बदल जाएगा लेकिन ये आपेक्षिक रहेगा। तो भाई क्या करेंगे, तो हमेशा जैसे एक सिंपल सी बात समझिए, जैसे आप अपने मार्क्स के लिए परसेंटेज जब निकाल रहे होते हैं तो आपके आए हुए मार्क्स की कुल पूर्णांक से, है ना, जैसे हमारे 488 नंबर आए और कुल पूर्णांक से 500 नंबर का पेपर था, इससे तुलना किया, ठीक है ना। तो हमेशा इस बात को ध्यान रखेंगे, किसी चीज की किसी से तुलना की जाती है। जैसे अगर आपको ऐसा कह दिया गया कि भैया ये 500 रुपए लो और जाओ एक काम करो बाजार से, है ना, आप फ्रूट्स खरीद के ले आए, तो आप अगर जा रहे हैं बाजार से फ्रूट्स खरीदने के लिए तो आप क्या करेंगे भाई, हर बार वो फ्रूट्स का रेट अपने दिए गए रुपए से तुलना करते रहेंगे। अगर किसी ने कहा भाई 100 रुपए किलो है, तो आप अगर 2 किलो खरीद रहे हैं तो अपने आप को किससे कंपेयर करें, 500 रुपए थे, इसमें से 200 रुपए का खरीद चुका, अब 300 ही बचे। तो मतलब जो हमारे पास होता है वो हमेशा ही कहां रहेगा भाई, वो हमेशा अपॉन में रहेगा। जो हमें पहले से ही ज्ञात है वो कहां रहेगा, हमेशा अपॉन में। जो तुलना होने आ रहा है, जो अज्ञात है वो कहां रहेगा, हमेशा ऊपर। तो ये फॉर्म को ध्यान में रखेंगे। यहां पर भी वही है, हमको पहले से ज्ञात है पानी का घनत्व कितना होता है भाई, अभी जस्ट हमने देखा भी था इसको, 1000 केजी पर क्यूबिक मीटर, ये हमने अभी देखा था। अब उस पदार्थ का घनत्व, किस पदार्थ का घनत्व भाई, जो पदार्थ, जिस पदार्थ का आप निकालना चाहते हैं, तो भाई जिस किसी का भी निकालना चाहते हैं, मैं ऐसे ही कह देता हूं एक्स, है ना, मुझे इसका निकालना है, मुझे इसका निकालना मतलब इसको कुछ नाम दे देते भाई, मैं यहां पे लिख देता हूं हनी, मुझे शहद का निकालना है घनत्व, तो शहद का घनत्व अपॉन में किसका निकाल लूं भाई, तो मैं यहां पे निकाल लूंगा पानी, क्योंकि हर बार तुलना पानी से ही की जाएगी कि पानी से गाढ़ा है कि पानी से वो पतला है। तो ये निकल गया हमारा आपेक्षिक घनत्व। अब एक बात और समझ में आ गई, ये ऊपर जो यूनिट होगी ये भी तो होगी ना केजी पर क्यूबिक मीटर में, तो अगर आप देखें तो इन दोनों की इकाइयां ये और ये दोनों कट गई, कट गई, इसका मतलब क्या हो गया भाई, आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं होता क्योंकि यह दो राशियों का अनुपात है, यह तुलना है, तुलना में कोई यूनिट नहीं होती, कोई इकाई नहीं होती। दोनों राशियां घनत्व ही हैं, इसीलिए इनकी कोई इकाई जो मतलब केजी पर क्यूबिक मीटर, केजी पर क्यूबिक मीटर दोनों कैंसिल हो गई और आपेक्षिक घनत्व का हमको कोई ऐसा यूनिट देखने को नहीं मिल रहा।
अब बात करते हैं हम एक एक एग्जाम्पल की। एग्जाम्पल क्या है भाई हमारे पास? एक क्वेश्चन है ये कि चांदी का आपेक्षिक घनत्व तो दिया हुआ है, ठीक है, 10.8। ये क्या गिवन है भाई? ये हमको गिवन है यहां पे आपेक्षिक घनत्व, आपेक्षिक घनत्व, इसकी वैल्यू हमको दे दी गई है 10.8। इसकी यूनिट होगी नहीं, अभी जस्ट बात करके आ रहे हैं। और पानी का घनत्व, ये तो हमें पहले से ही पता है, पानी का जो घनत्व होता है ये है भाई 10 to the power 3 KG पर क्यूबिक मीटर, ठीक है। अब मुझसे पूछा जा रहा है कि जो चांदी है उसका घनत्व कितना होगा। चांदी का घनत्व पूछा जा रहा है, ये आपेक्षिक घनत्व था, है ना, चांदी का घनत्व मुझे निकालना है। तो यहां से देख लीजिए भाई, ये जो फॉर्मूला कह रहे हैं इसके अकॉर्डिंगली हम बात कर लेते हैं। आपेक्षिक घनत्व की जगह 10.8, तो इस आपेक्षिक घनत्व की जगह लिख दिया मैंने 10.8 इक्वल्स टू किसी पदार्थ का घनत्व, वही चांदी का घनत्व मुझसे पूछा जा रहा है कि चांदी का घनत्व कितना होगा, तो मैं यहां पर सिल्वर लिख देता हूं, सिल्वर का मुझे घनत्व चाहिए, अपॉन में पानी का घनत्व, तो पानी का घनत्व कितना है 10 टू the power 3। यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो S equals to ten point eight into ten to the power 3 KG पर क्यूबिक मीटर। ये किसका घनत्व आ गया? ये आ गया हमारा चांदी का घनत्व। देखिए इजीली निकल गया भाई, ये हमने चांदी की डेंसिटी, चांदी का घनत्व निकाल लिया, ठीक है। तो यहां तक हम सीख चुके भाई अभी तक कि उत्प्लावन बल क्या है, मतलब किसी फ्लूइड में किसी को डुबाने पे जो ऊपर की ओर बल लगता है उसको उत्प्लावन बल कहते हैं। और इस बल का मान उस फ्लूइड, जितना फ्लूइड हटा रहे हैं उसके भार के बराबर होता है। और आखिरी में हमने देखा आपेक्षिक घनत्व मतलब किसी पदार्थ का घनत्व अपॉन पानी का घनत्व। तो मतलब जो टारगेट हमने फिक्स किया था वो हम इस सेशन में सीख चुके हैं। अब बाकी अपने टॉप कोर्सेज के लिए क्या करेंगे भाई, तो आप अपने टॉप कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं अपने सर्च बॉक्स में लिखकर magnetbrains.com। आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन होता है जहां पर आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो या फिर JAIIB, CAIIB, NEET, IIT, JEE, olympiad, NTSE या फिर इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं, टैप कीजिए भाई, आपको आपके कोर्स कंटेंट इजीली मिल जाते हैं। जैसे कि आप सीबीएसई Hindi Medium से हैं, आपने टैप किया, आपकी सभी क्लासेस ओपन हो जाती हैं। आप अपने पर्टिकुलर क्लास पे जाएंगे, आपके सभी सब्जेक्ट्स ओपन हो जाते हैं और जैसे ही आप अपने सब्जेक्ट को क्लिक करते हैं उसके सभी चैप्टर्स दिखने शुरू हो जाते हैं बिल्कुल अरेंज्ड फॉर्म में। जैसे ही आप अपने चैप्टर को क्लिक करते हैं वहां पे आपको इस प्रकार से एक वीडियो प्ले हो जाता है जिसको कहीं पर भी आप पॉज कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और सबसे मजेदार बात भाई, यहीं से Next Video करके आप आगे जा सकते हैं। मतलब उसी फोल्डर के अंदर आपको उस चैप्टर से रिलेटेड उसके concept videos, one shot revision, NCERT solutions, numericals, MCQs, previous year question paper, most important question और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाते हैं भाई।
तो अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि Magnet Brains Hindi लेकर आता है free education from class six to twelfth, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में कुछ और कॉन्सेप्ट्स के साथ। Thanks for watching.